तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास का उर्दू पढ़ने वाले हैं और टेंथ क्लास के उर्दू में टोटल चार चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ, इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को बारह चैप्टर तक पढ़ा दी थी। आज के इस वीडियो में हम लोग तेरह से लेकर सोलह यानी कि तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह टोटल चार चैप्टर को आज के इस मात्र एक वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। सोचिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अंत तक आप लोगों को बिना स्किप किए देखना है और हर एक पॉइंट को समझना है। हम लोग शॉर्ट कट में समझेंगे, लेकिन हाँ हर एक पॉइंट को कवर करेंगे। वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, एक वीडियो में चार चैप्टर कंप्लीट कराना इतना आसान बात थोड़ा ना होता है। वीडियो लंबी हो सकती है, लेकिन हाँ एक भी पॉइंट छूटेगा नहीं। मैं शॉर्टकट में ही लेकर चलूँगी और हर एक पॉइंट कवर करूँगी, किस किस तरह से क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में इस चैप्टर से पूछे गए हैं और किस किस तरह से कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को बताते चलूँगी। बड़ा ही इंपॉर्टेंट होता है, तो आप लोग अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा और सुनिएगा, ताकि इन चारों चैप्टर में से कोई भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछे तो आप लोग उसको छोड़ करना है। अगर आप लोग चाहते हैं कि नहीं हम एक वीडियो में चार चैप्टर नहीं कंप्लीट करेंगे, हमको तो हर एक चैप्टर का एक अलग वीडियो चाहिए, तो वो भी अवेलेबल है। उसका उस प्लेलिस्ट का लिंक जो है ना इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दी हूँ। आप लोग लिंक पर क्लिक करेंगे ना तो हर एक चैप्टर का आप लोगों को सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। आप हर एक चैप्टर को अलग-अलग वीडियो में देख सकते हैं और वहाँ पर विस्तार से पढ़ सकते हैं। जी हाँ, हर एक चैप्टर को एक सेपरेट वीडियो में बहुत ही विस्तार से आप लोगों को पढ़ाई हूँ और समझाई हूँ, तो आप चाहे तो वहाँ पर जाकर पढ़ सकते हैं और कोई दिक्कत नहीं है। आज के इस वीडियो में भी जो हम लोग पढ़ेंगे ना, इसमें और उसमें थोड़ा सा अंतर है कि बस आज के इस वीडियो में चार चैप्टर एक ही वीडियो में कंप्लीट हो जा रहा है और जो वहाँ पर मैं आप लोगों को पढ़ाई हूँ वही चीज़ यहाँ पर पढ़ेगा। बस थोड़ा सा अंतर रहेगा कि आज के इस वीडियो में हम लोग जो भी चैप्टर पढ़ेंगे ये थोड़ा शॉर्टकट में लेकर चलेंगे, ठीक है ना। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं चारों तरफ शेयर कर दें, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। आप लोगों का ये सपोर्ट, लाइक, शेयर ही हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है निरंतर क्लास लेते रहने की। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें, लाइक करें। लाइक एक ही बार किया जाता है तो लाइक एक बार कर दे और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे। आप लोगों को पता होगा जान प्राण सब कुछ Gyapan academy है। सोते जागते उठते बैठते बस यही देखते रहो कि किस वीडियो पर कितना व्यूज़ आया, कितना शेयर हुआ, कितना लाइक्स आए। और जब लाइक्स कम आते हैं ना और व्यूज़ वगैरह, तो मुझे एक तरह से कमी महसूस होती है कि मैंने शायद उतना अच्छा नहीं किया। और फिर वहाँ पर मैं इस बात से, इस बात को सोचकर मोटिवेट होती हूँ कि शायद मैंने ही मतलब बेहतर नहीं किया, अगले वीडियो में हम लोग और बेहतर करेंगे। तो एक तरह से इससे भी मोटिवेशन मिलता है। तो now without any delay let's go to start. Chapter number thirteen का नाम है असदुल्ला खां गालिब का मकतूब। वैसे तो आप लोग जानते होंगे कि असदुल्ला खां गालिब यानी कि Mirza galib शेर व शायरी के फील्ड में काफ़ी मशहूर है।
शेर व शायरी की बात हो और Mirza galib का नाम ना लिया जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो Mirza galib शेर व शायरी के फील्ड में काफ़ी मशहूर है, लेकिन आज के इस वीडियो में और इस चैप्टर में आप लोगों को Mirza galib की शायरी नहीं पढ़नी है, बल्कि Mirza galib का मकतूब यानी कि ख़त को पढ़ना है। आप लोगों को क्या लगता है Mirza galib सिर्फ शेर व शायरी किए हैं? जी नहीं, इन्होंने ख़त भी लिखा है अपने दोस्त सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम। जी हाँ, उसी ख़त को आप लोगों को चैप्टर नंबर थर्टीन यानी कि 13वें चैप्टर में पढ़ना है। Mirza galib ने मकतूब, मकतूब को ही कहा जाता है ख़त यानी कि लेटर। मकतूब बोलिए, लेटर बोलिए, ख़त बोलिए, फिर चिट्ठी बोलिए, बात एक ही है। और मकतूब लिखने को यानी कि ख़त लिखने को ख़ुतूत निगारी या फिर मकतूब निगारी कहते हैं। आप लोग जो भी चाहे कह सकते हैं, ख़त बोलिए, मकतूब बोलिए, या फिर लेटर बोलिए, चिट्ठी बोलिए, आप जो चाहे कह सकते हैं। तो चैप्टर नंबर थर्टीन में Mirza galib का मकतूब यानी कि ख़त पढ़ना है। और ये ख़त Mirza galib ने किसके लिए लिखा है? तो सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के लिए लिखा है, यानी कि सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम ये ख़त है, ठीक है ना। तो सबसे पहले Mirza galib के बारे में जो डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ, और तब ये ख़त में क्या-क्या लिखे हैं Mirza galib, अपने दोस्त से क्या-क्या कहे हैं, किस बात का इजहार किए हैं, वो हर एक चीज़ मैं आप लोगों को पढ़कर बताऊंगी, ठीक है ना। तो चलिए समझते हैं सबसे पहले Mirza galib के बारे में। इनकी पैदाइश हुई थी सत्ताईस दिसंबर सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को अपने नानिहाल आगरा में। याद रखना है, Mirza galib की पैदाइश सत्ताईस दिसंबर सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को कहाँ पर हुई थी? तो अपने नानिहाल आगरा में हुई थी, यानी कि नानी का घर था इनका आगरा, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी। सत्रह सौ संतानवे ज़रूर याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है कि Mirza galib की पैदाइश कब हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा सत्रह सौ संतानवे, जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे धीरे से टिक कर देना है, नहीं तो ये पूछ सकता है कि कहाँ हुई, तो आगरा ऑप्शन में दिया रहेगा, ठीक है ना। Mirza galib के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग और वालिदा का नाम था इज़्ज़तुन्निसा बेगम। माँ का नाम क्या था? इज़्ज़तुन्निसा बेगम। वालिद जब देखिए Mirza galib जो है ना अभी पाँच साल के थे ना, तो इनके वालिद जो है ना पिताजी वो डेड कर गए, इंतकाल कर गए। लेकिन फिर क्या हुआ कि Mirza galib के जो चचा थे नसरुल्लाह बेग, उन्होंने गालिब, Mirza galib को अपने सरपरस्ती में ले लिए, यानी कि उनकी मतलब Mirza galib की जो पढ़ाई लिखाई है और पालन पोषण है चचा नसरुल्लाह बेग ने ही किया था, ठीक है ना। Mirza galib जो है ना तखल्लुस पहले असद रखा करते थे, फिर बाद में इन्होंने चेंज कर दिया और गालिब रखना स्टार्ट कर दिया। तखल्लुस किसे कहते हैं आप लोगों को पता होगा, शेर व शायरी के लास्ट लाइन में शायर जो अपना एक ख़ास नाम यूज़ करता है ना, उसी को कहते हैं तखल्लुस। तखल्लुस से ही पहचाना जाता है कि वो जो शायरी है किसके द्वारा लिखी गई है, किसकी है। जैसे कि Mirza galib का तखल्लुस क्या है, गालिब। तो इन, इनकी जब आप लोग गज़ल को पढ़ेंगे, शेर व शायरी को पढ़ेंगे, तो लास्ट में गालिब तखल्लुस दिखाई देगा, जिससे पता चल जाएगा कि ये जो मतलब गज़ल है वो किसके द्वारा लिखा गया है, तो Mirza galib के द्वारा लिखा गया है। तो तखल्लुस स्टार्टिंग में Mirza galib का जो था ना वो असद था, पहले असद तखल्लुस रखते थे, लेकिन बाद में ये चेंज कर दिए और गालिब लगाना स्टार्ट कर दिए, ठीक है ना।
तेरह साल की उम्र में बख्श खां मारूफ की बेटी से शादी हो गई और फिर दिल्ली चले गए थे असदुल्ला खां गालिब। जो है ना Mirza galib की उम्र की तेरह साल की उम्र में, Mirza galib की तेरह साल की उम्र में बख्श खां मारूफ की बेटी से शादी हो गई। बेटी का नाम नहीं बताया गया, बस इतना ही बताया गया कि तेरह साल की उम्र में असदुल्ला खां गालिब की शादी बख्श खां मारूफ की बेटी से हो गई और फिर Mirza galib कहाँ चले गए? दिल्ली चले गए, ठीक है ना। आगे देखिए, दिल्ली गए थे और मतलब दिल्ली हमेशा रहने के लिए ही चले गए और फिर ख़ानदानी पेंशन के सिलसिले में ये कलकत्ता का भी सफ़र किए थे और कलकत्ता से जब वापस लौटे दिल्ली तो इनका कुछ हालात सही हुआ क्योंकि ये काफ़ी गरीब थे, ठीक है, पैसों की तंगी रहती थी इनके घर में। तो जब ख़ानदानी पेंशन के सिलसिले में ये कलकत्ता गए थे और फिर कलकत्ता का सफ़र करके वापस जब दिल्ली लौटे तो इनका कुछ हालात सुधरा। लेकिन फिर क्या हुआ, उसी वक्त गदर का हमला हो गया, गदर का मामला सामने आया तो हुआ ये कि उस वक्त जो है ना Mirza galib की मतलब हालत और भी बद से बदतर हो गई, ठीक है। कुछ हालात सुधरे थे लेकिन गदर का मामला पेश आने की वजह से Mirza galib की हालात बद से बदतर हो गई, यहाँ तक कि इनको अपने कपड़े बर्तन वगैरह बेचने पड़े थे। इन, मतलब माली तंगी इनके घर में बहुत ही ज़्यादा थी। Mirza galib जो है ना उर्दू और फ़ारसी दोनों में शेर व शायरी किए थे, याद रखना है, उर्दू में भी और फ़ारसी में भी। फ़ारसी में ही ज़्यादातर लिखा करते थे शेर व शायरी, लेकिन बाद में उर्दू में लिखने लगे, उर्दू भाषा में, और उर्दू से ही ये बहुत फेमस हुए। उर्दू भाषा में जब ये लिखना स्टार्ट किए ना तो काफ़ी ये मशहूर हुए हैं। खुतूत के इनके दो मजमुआ का नाम दिया गया है, पहला है ऊद हिंदी और दूसरा है उर्दू मुअल्ला। Mirza galib के दो खुतूत का नाम याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। या तो आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछेगा, नहीं तो सब्जेक्टिव में पूछेगा। सब्जेक्टिव यानी कि रिटर्न क्वेश्चन में किस तरह से पूछेगा, क्वेश्चन पूछेगा कि Mirza galib के किसी दो खुतूत के मजमुआ का नाम लिखें, और दो खुतूत का मजमुआ मैं आप लोगों को लिख दी हूँ। पहला क्या है उर्दू हिंदी और दूसरा है उर्दू मुअल्ला। आप लोगों को ये दोनों लिखना पड़ेगा रिटन क्वेश्चन में। और ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि Mirza galib के एक खुतूत के मजमुआ का नाम क्या है, ऑप्शन में दिया रहेगा, या तो ये दिया रहेगा नहीं तो ये दिया रहेगा, दोनों में से कोई भी एक दिया रहेगा ऑप्शन में। जिस भी ऑप्शन में दिया रहे आप लोगों को धीरे से टिक कर देना है। बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, आप लोग उसको इग्नोर कीजिएगा और यहाँ पर फोकस कीजिए। पंद्रह फरवरी पंद्रह फरवरी अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को Mirza galib का इंतकाल हो गया। ये सारी बात थी Mirza galib के बारे में, ये सारा डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया था, मैं सारा डिटेल्स आप लोगों को बता दी। अब चलिए इस चैप्टर को समझते हैं, यानी कि जो Mirza galib ख़त लिखे हैं अपने दोस्त सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम, उसमें क्या क्या बताए हैं अपने दोस्त से, ये हम लोग समझ लेते हैं। पढ़ती हूँ मैं। लिखे हैं, शाह साहब को गालिब नातवा का सलाम पहुँचे।
यहाँ पर Mirza galib जो है ना, देखिए स्टार्टिंग इनका कितना ज़बरदस्त है। शाह साहब को गालिब नातवा का सलाम पहुँचे। स्टार्टिंग में जो है ना Mirza galib सैयद शाह करामत हुसैन को क्या किए हैं, सलाम किए हैं। भाई मेरा क्या हाल पूछते हो, ज़िंदा हूँ मगर मुर्दे से बदतर, यानी कि ज़िंदा तो हूँ मैं लेकिन मुर्दे से बदतर हूँ। हवादिस ज़माना व अवारिज़ जिस्मी से नीम जा हो रहा हूँ, यानी कि इस दुनिया के हादसे और जिस्मी बीमारी की वजह से मैं आधी जान हो रहा हूँ। ग़िज़ा की हकीकत क्या है, सुबह को आठ दस बादाम का शीरा, दोपहर को सेर भर गोश्त का पानी, दो घड़ी दिन रहे दो या तीन तले हुए कबाब और बस। मतलब ये अपने बोल सकते हैं डाइट की रूटीन बताए हैं, कब कब क्या खा रहे हैं। तो बता रहे हैं कि सुबह को आठ दस बादाम का शीरा पी लेता हूँ और दोपहर को सेर भर गोश्त का पानी, दो घड़ी दिन रहे दो या तीन तले हुए कबाब बस और कुछ नहीं। निस्यान हद से गुजर रहा हूँ, यानी कि भूलने की बीमारी से गुजर रहा हूँ। ख़त्मा कलाम इस्लाह तलब बक्स या किताब में रख देता हूँ और भूल जाता हूँ। मतलब किसी का ख़त आता है या फिर कलाम आता है तो मैं उसको किताब में किताब में ऐसे दबा कर रख देता हूँ और फिर मैं भूल जाता हूँ। ऐसी हालत में अगर ख़त का जवाब या इस्लाही गज़ल देर में पहुँचे तो शिकायत ना कीजिएगा। इस हालात में अगर आपके ख़त या फिर कलाम का जवाब जो है ना देर से पहुँचे तो आप लोग आप शिकायत मत कीजिएगा। मुझे ज़िंदा समझते हो जो ताज़ा कलाम की फरमाइश करते हो, गनीमत नहीं जानते कि मुर्दा कुछ लिख कर भेज देता है। यहाँ पर Mirza galib जो है ना अपने दोस्त सैयद शाह करामत हुसैन को बोल रहे हैं कि मुझे तुम ज़िंदा समझते हो कि ताज़ा कलाम की फरमाइश करते हो, गनीमत समझो कि मुर्दा कुछ लिख कर ही भेज देता है, यही मतलब काफ़ी है। सौ रुपये जो तुमने भेजे वह मुझे मिले, मैं दोस्तों की खिदमत गुजारी में कभी कासिर नहीं रहता, इस तकलीफ़ की क्या ज़रूरत थी। यहाँ पर बोल रहे हैं Mirza galib अपने दोस्त सैयद शाह को कि सौ रुपये जो तुमने मुझे भेजे थे वो मुझे मिले, मैं दोस्तों की खिदमत गुजारी में कभी कासिर नहीं रहता, इस तकलीफ़ की क्या ज़रूरत है, यानी कि इस पैसे की पैसे भेजने की क्या ज़रूरत थी, ठीक है ना। मैं दोस्तों की खिदमत गुजारी में कभी पीछे नहीं हटता, मैं यूँ ही खिदमत गुजारी को हाजिर हूँ। अगर तुम ये पैसा नहीं भी भेजते ना तो भी मैं खिदमत गुजारी करता, तुम्हारी हेल्प कर देता। जब चाहो अपना कलाम भेजो, तुम्हारी तीनों गज़लें बाद इस्लाह भेजता हूँ। तुम जब चाहो मुझे कलाम भेज दो और जो तुमने तीनों गज़लें भेजे हैं उसको सुधार कर मैं तुम्हारे पास भेज दूँगा। चश्मे बदूर तुम्हारी तबीयत मुनासिब हो, इस फ़न के अल्लाह निगाह बद से महफूज रखे। और लास्ट में दुआ देते हुए ख़त का दी एंड कर दिए हैं Mirza galib. बोल रहे हैं कि अल्लाह तुम्हें बुरी नज़रों से बचाए, तुम खुश रहो, आबाद रहो। उसके बाद से लास्ट में अपना नाम लिख दिया है Mirza galib. यहाँ पर हो जाता है ये ख़त कंप्लीट। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Mirza galib जो है ना उस ख़त में सैयद शाह करामत हुसैन से क्या क्या बात किए हैं। ये हो गया कंप्लीट। आगे बढ़ते हैं, यानी कि यहाँ पर पूर्ण रूप से chapter number thirteen complete. Chapter number 14 यानी कि चौदहवां चैप्टर जो है ना ये भी ख़त ही है, यानी कि मकतूब है। ये किसका लिखा हुआ मकतूब है? तो Abdul gafur shohbaz का लिखा हुआ मकतूब है।
Abdul gafur shohbaz जो है ना, ये किसको मकतूब यानी कि ख़त लिखे हैं? तो ये लिखे हैं अपनी बेटी सोगरा को। Abdul gafur shohbaz की एक बेटी रहती है जिसका नाम रहता है सोगरा, तो अपनी बेटी सोगरा को ये ख़त लिखे रहते हैं और इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल दे दिया गया है अपनी बेटी सोगरा के नाम, यानी कि अपनी बेटी सोगरा के नाम Abdul gafur shohbaz ये मकतूब यानी कि ख़त लिखे हैं। तो सबसे पहले Abdul gafur shohbaz के बारे में समझ लेते हैं, जो भी इनके बारे में डिटेल्स दिया गया है, और फिर उसी तरह जिस तरह Mirza galib की ख़त पढ़कर मैं आप लोगों को बताई, उसी तरह Abdul gafur shohbaz का ख़त पढ़कर मैं बताऊंगी कि वो अपनी बेटी से किस तरह से बातें किए हैं, ठीक है ना, और क्या-क्या लिखे हैं उस ख़त में। तो Abdul gafur shohbaz का पूरा नाम जो है ना वो सैयद मोहम्मद अब्दुल गफ़ूर है, याद रखना है। सैयद मोहम्मद अब्दुल गफ़ूर इनका पूरा नाम है और इनका शहबाज़ तखल्लुस है, और इस वजह से ये Abdul gafur shohbaz के नाम से मशहूर हो गए क्योंकि शहबाज़ इनका तखल्लुस था, ठीक है ना। पैदाइश इनकी हुई थी सर मेरा बाढ़ में और मुजफ्फ़रपुर से इंट्रेंस पास किया था इन्होंने। इब्तदाई तालीम जो है ना इनको अपने गांव में ही मिली थी। मुजफ्फ़रपुर से इन्होंने एंट्रेंस पास किया और अरबी और फ़ारसी में इनको काफ़ी महारत हासिल थी, ठीक है ना। मिर-, Mirza galib को उर्दू और फ़ारसी में महारत हासिल थी और Abdul gafur shohbaz को अरबी और फ़ारसी में महारत हासिल थी। 20 साल जो है ना, 20 साल की उम्र में Abdul gafur shohbaz की शादी हो गई थी शमसुन्निसा खातून से। याद रखिएगा, 20 साल में Abdul gafur shohbaz की शादी किससे हुई थी? तो शमसुन्निसा खातून से। लेकिन 10 सालों के बाद शमसुन्निसा खातून की मौत हो गई, यानी कि इनकी पहली बीवी का इंतकाल हो गया। तो फिर इन्होंने दूसरी शादी की अशरफुन्निसा से। दूसरी बीवी का नाम क्या है? अशरफुन्निसा बेगम। और ये जो है ना अशरफुन्निसा, ये डॉक्टर नज़ीर अहमद की साली थी। अठारह सौ अंठानवे ईस्वी में जो है ना Abdul gafur shohbaz की दूसरी शादी हुई थी, ये, ये याद रखना है। और फिर ये दूसरी शादी कर लेने के बाद मज़मून निगारी की तरफ मुतवज्जह हो गए, यानी कि मज़मून लिखने में इंटरेस्ट रखने लगे, मज़मून लिखने लगे। और उर्दू अखबार दारुल सल्तनत अठारह सौ अस्सी ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी के ये मुदीर बने, एडिटर बन गए, ठीक है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी के मुदीर यानी कि एडिटर बन गए। अवध पंच लखनऊ, अल पंच पटना और अवध लखनऊ के ये अखबार लिखे थे, ठीक है ना। ये याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है। अल पंच जो है ना और अवध पंच और अवध, ये तीनों जो है ना अखबार का नाम याद रखिएगा। ये तीनों किससे रिलेटेड है? तो Abdul gafur shohbaz से रिलेटेड है। ये तीनों अखबार Abdul gafur shohbaz द्वारा लिखा गया था, ठीक है ना। उसके बाद से क्या हुआ कि कुछ सालों के बाद अब्दुल गफ़ूर की जो दूसरी शादी हुई थी और इनकी जो दूसरी बीवी थी उनका भी इंतकाल हो गया, दूसरी बीवी का भी इंतकाल हो गया। और उसके बाद से अब्दुल गफ़ूर तो बिल्कुल टूट ही गए। औरंगाबाद के ये ना तो प्रोफेसर रहे और ना ही भोपाल के डायरेक्टर रहे, ठीक है ना। अब ये कलाम लिखना स्टार्ट कर दिए, कलाम, नज़्म वगैरह, और यही जो है ना तसनीफ़ इनके दिए गए हैं आप लोगों के बुक में। चलिए बता देती हूँ। इनके कलाम का नाम है रुबाइयात शहबाज़, ख़यालात शहबाज़, तफरीहुल क़ुलूब, वाक़ियात शहबाज़ वगैरह वगैरह। इनके ढेर सारे कलाम हैं। नज़्म देख लीजिए, यानी कि कविता इन्होंने लिखा है, सालगिरह मुबारक हुजूर निज़ामुद्दीन, खुदा की रहमत, तीन खमसे, कानून किस्मत, ये जो है ना वगैरह वगैरह इनकी ढेर सारी नज़में भी हैं। और तसनीफ़ देख लेते हैं, मुकदमा ख़यालात आज़ाद, मुकदमा सवाना उमरी मौलाना आज़ाद, मुकालात जमालिया, ज़िंदगी बेनज़ीर वगैरह वगैरह, ये जो है ना Abdul gafur shohbaz की तसनीफ़ है, यानी कि क्रिएशन है, ठीक है। अब लास्ट में Abdul gafur shohbaz की मौत हो गई थी, उनका इंतकाल हो गया था 30 नवंबर 1908 ईस्वी को, और फिर यहाँ पर सारा डिटेल्स जो है ना कंप्लीट हो जाता है। बस इतनी ही जानकारी आप लोगों के बुक में Abdul gafur shohbaz के बारे में दी गई है। अब चलिए ये ख़त को मैं आप लोगों को पढ़कर बता दे रही हूँ कि अपनी बेटी को ये जो ख़त लिखे हैं इसमें किस बात की ज़िक्र है, ठीक है ना, और क्या-क्या बताने की कोशिश की है अपनी बेटी को Abdul gafur shohbaz। तो देखिए स्टार्टिंग में लिखे हैं कि क्यों जी सोगरा तुम्हारी अम्मा ख़त क्यों नहीं लिखती। इनका भी मतलब ख़त का जो स्टार्टिंग है ज़बरदस्त है। बोल रहे हैं कि क्यों जी सोगरा तुम्हारी अम्मा ख़त क्यों नहीं लिखती, मिजाज तो उनका अच्छा है ना, उम्मीद है तुम्हारा सबक नागा ना होता होगा। हुकूक औलाद के शेर जब तुम ज़ुबानी पढ़ती थी और तुम्हारी छोटी बहन भी साथ साथ पढ़ना चाहती थी, दोनों के हक़ में मेरे दिल से दुआ निकलती थी। यहाँ पर बोल रहे हैं Abdul gafur shohbaz अपनी बेटी को कि हुकूक औलाद के शेर जब तुम ज़ुबानी पढ़ती थी ना और तुम्हारी छोटी बहन साथ साथ में वो भी पढ़ना चाहती थी, तो दोनों के हक़ में मेरे दिल से दुआ निकलती थी। बुशरा को तुम मिरातुल इल्म थोड़ा थोड़ा पढ़ाती रहो तो अच्छी बात है। बुशरा इनकी छोटी बहन है, ठीक है। किसकी छोटी बहन? Abdul gafur shohbaz की जो बेटी है ना सोगरा, सोगरा, सोगरा की छोटी बहन, ठीक है ना। तो वही बोल रहे हैं कि बुशरा को यानी कि अपनी छोटी बहन को तुम मिरातुल इल्म थोड़ा थोड़ा पढ़ाती रहो तो अच्छी बात है। मैंने तुम्हारी अम्मा को पढ़ाया, वह माशाअल्लाह तुमको पढ़ाती है, तुम भी अगर बुशरा को पढ़ाओ तो क्या मज़ायका है। हुकूक औलाद जब तुम तमाम कर लोगी मैं तुमको ज़रूर इनाम दूंगा। तो हुकूक औलाद किताब है और उसको अगर तुम ख़त्म कर दोगी तो मैं तुम्हें इनाम ज़रूर दूंगा। राह निजात के तमाम होने में अभी दे, बहुत देर है, इसके इनाम का वादा भी से करना फिजूल है। मैंने खुदा, मैं खुदा ने चाहा तो मुहर्रम की तातील में आऊँगा। देखो तैयार रहना, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे सामने अपनी किताब ठीक से ना पढ़ सको। अखलाक हिंदी का आमोख्ता तुम रोज़ नहीं पढ़ती। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर तुम हुकूक औलाद को ख़त्म कर दोगी, उस किताब को समाप्त कर दोगी तो मैं तुम्हें इनाम ज़रूर दूंगा। अभी मैं आ तो नहीं सकता, इसीलिए इसके इसीलिए मैं आ तो नहीं सकता और इसी वजह से वादा भी करना फिजूल है कि मैं तुम्हें इनाम दूंगा। अगर खुदा ने चाहा तो मुहर्रम की छुट्टी में ज़रूर आऊँगा, लेकिन ये भी फ़िक्स नहीं है कि मुहर्रम की छुट्टी मिलेगी भी या फिर नहीं मिलेगी। देखो तैयार रहना, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे सामने अपनी किताब ठीक से ना पढ़ सको। अखलाक हिंदी का आमुख्ता तुम रोज़ नहीं पढ़ती। अखलाक हिंदी की जो किताब है ना वो तुम ठीक से नहीं पढ़ती भाई, यह बात अच्छी नहीं, अगर छोड़ दोगी भूल जाओगी और की कराई मेहनत बर्बाद हो जाएगी। इधर मैं असगरी को देखने नहीं गया, मगर नहीं गया तो क्या हुआ, लोगों से तो मालूम होता रहता है कि वह गज़ब की तरक्की कर रही है। यहाँ पर Abdul gafur shohbaz जो है ना अपनी बेटी सुगरा और असगरी नाम की कोई एक लड़की रहती है जो कि हो सकता है कि उनकी पड़ोसन हो, तो अपनी बेटी सुगरा और असगरी के बीच कंपटीशन करवाकर अपनी बेटी को पढ़ाई की तरफ आने के लिए मोटिवेट कर रहे हैं। मोटिवेशन भरना ज़रूरी होता है और ये तो हर पेरेंट्स के अंदर होनी चाहिए। हर पेरेंट को चाहिए कि अपने बेटे को या फिर बेटियों को उस बच्चों से कंपटीशन करवाए जो कि टैलेंटेड हैं और बोले कि देखो वो इतना पढ़ने में तेज़ है, ठीक है, इतना वो इंटेलिजेंट है, अगर तुम मेहनत करोगे, तुम्हारे अंदर शौक़ है तो तुम उससे को भी पीछे छोड़ सकते हो, ठीक है ना। ये मोटिवेशन भरना जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है बच्चों के अंदर। और बच्चों को भी यही चीज़ बोल बोल कर कोई भी बात या फिर कोई भी जो है ना काम सिखाया जाता है। आप लोग देखे होंगे बचपन में बच्चों को बोला जाता है कि देखो तो वो कर लिया, वो पढ़ने जा रहा है, वो इतना पढ़ लिया, तो बच्चे देखते हैं और एक कंपटीशन की भावना होती है कि हाँ हम उससे भी बेहतर करेंगे, मतलब हम उसको भी पीछे छोड़ देंगे। तो वही भावना जो है ना Abdul gafur shohbaz अपनी बेटी के अंदर भर रहे हैं और कह रहे हैं कि देखो मैं असगरी को देखने तो नहीं गया, लेकिन नहीं गया तो क्या हुआ, लोगों से तो मालूम होता रहता है कि असगरी जो है ना गज़ब की तरक्की कर रही है, गज़ब की पढ़ाई कर रही है। देखो सुगरा, अगर तुमको शौक़ हो और मेहनत करो तो दो चार महीने में अब भी तुम उसको सबक दे सकती हो। बोल रहे हैं कि देखो सुगरा, अगर तुम्हारे अंदर शौक़ है, अगर तुम मेहनत करोगी तो तुम अभी भी असगरी को पीछे छोड़ सकती हो, ठीक है ना। आगे देखिए क्या लिखे हैं, मुझको चार पाँच रोज़ से एक दम्बल सख्त सता रहा है। ये बीमारी है, बोल रहे हैं कि चार पाँच रोज़ से हमें एक दम्बल सख्त सता रहा है, अब किसी कदर आराम है। मैंने ये ख़त साफ साफ लिखा है, यकीन है कि गौर करोगी तो बग़ैर किसी की मदद के आप पढ़ लोगी। बुशरा को दुआ कहो और अपनी नानी की खिदमत में तस्लीम। तो यहाँ पर जो है ना Abdul gafur shohbaz वही बात लिख कर एंड कर दिए हैं कि मैंने ये ख़त साफ साफ लिखा है, मुझे यकीन है कि अगर आप गौर करोगी तो बग़ैर किसी की मदद लिए, यानी कि बिना किसी की मदद लिए आप खुद इस ख़त को पढ़ सकोगी, ठीक है ना। उसके बाद से अपनी छोटी बेटी बुशरा को दुआ बोले हैं और उसके बाद से नानी की खिदमत में तस्लीम, यानी कि नानी को भी सलाम बोले हैं। और फाइनली यहाँ पर जो है ना ये ख़त, यानी कि अब्दुल गफ़ूर जो अपनी बेटी को ख़त लिखे हैं, यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है और चैप्टर नंबर 14 भी इसी के साथ साथ कंप्लीट, यानी कि 13 और 14 चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब चलिए मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और 15 और 16 चैप्टर जो है दोनों लिखती हूँ और फटाफट उसको भी हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग फटाफट 15वें और 16वें चैप्टर को कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए 15वां जो चैप्टर है ना, ये भी एक मकतूब यानी कि ख़त है। किसके द्वारा लिखा गया ये ख़त है? तो mehdi afadi के द्वारा लिखा गया ख़त है, यानी कि इस मकतूब को, इस ख़त को mehdi afadi ने लिखा है। और किसके लिए लिखा है? तो मौलवी सैयद मकबूल अहमद समदानी के नाम लिखा है। यानी कि अपने दोस्त मौलवी सैयद मकबूल अहमद समदानी के नाम mehdi afadi ने यह ख़त लिखा था, मकतूब लिखा था और उसी ख़त को आप लोगों को चैप्टर नंबर 15 में पढ़ना है कि अपने दोस्त जो है ना मकबूल अहमद समदानी से किस तरह की बातें किए हैं और ख़त में क्या क्या बताए हैं, ठीक है ना। उससे पहले हम लोग mehdi afadi के बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है, चलिए उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। mehdi afadi का असल नाम, रियल नेम जो है ना वो है मेहदी हसन। याद रखिएगा, इनका रियल नेम मेहदी हसन है, मशहूर हुए mehdi afadi के नाम से। और इनकी पैदाइश हुई थी 1828 ईस्वी में गोरखपुर में। याद रखना है। क्वेश्चन पूछता है कि mehdi afadi की पैदाइश कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा गोरख गोरखपुर। ज़्यादातर यही क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिएगा गोरखपुर में 1828 ईस्वी में mehdi afadi की पैदाइश हुई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इनके वालिद यानी कि पिताजी जो थे ना वो मजहबी आदमी थे, एक मजहबी आदमी थे और पेशे से कोर्ट इंस्पेक्टर पुलिस थे, ये याद रखना ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं। mehdi afadi की इब्तदाई तालीम की बात करें, शुरुआती शिक्षा की, तो इनकी इब्तदाई तालीम घर पर ही हुई थी, यानी कि शुरुआती शिक्षा घर पर से, घर से ही मिली और उसके बाद से इन्होंने अंग्रेज़ी और फ़ारसी की भी तालीम हासिल की और धीरे धीरे इनको अंग्रेज़ी और फ़ारसी में यानी कि इंग्लिश और फ़ारसी में महारत हासिल हुई, यानी कि mehdi afadi को अंग्रेज़ी और फ़ारसी में महारत हासिल थी। मज़मून निगार भी है ये, यानी कि मज़मून भी लिखा करते थे। और इनकी तीन शादियाँ हुई थी, याद रखना है। ये क्वेश्चन पूछ देता है कि mehdi afadi की कितनी शादियाँ हुई थी, ऑप्शन में दिया रहेगा तीन। अभी आप लोग जितना भी ख़त पढ़ें, पहला ख़त किसका था? Mirza galib का था, उनकी एक शादी। जब हम लोग दूसरा ख़त पढ़ें किसका, तो Abdul gafur shohbaz का, तो उनकी दो शादी हुई थी। और अभी हम लोग तीसरा ख़त, तीसरा मकतूब पढ़ रहे हैं mehdi afadi की, तो इनकी कितनी शादी, तो तीन शादी। तो सीक्वेंस में भी है, पहला ख़त Mirza galib का तो उनकी एक शादी, दूसरा ख़त Abdul gafur shohbaz का तो दो शादी, और तीसरा ख़त mehdi afadi का है तो इनकी तीन शादी। तो याद रखिएगा mehdi afadi की तीन शादी हुई थी और इनकी तीसरी बीवी का नाम था अजीमुन्निसा, जो कि आगे चलकर बेगम मेहदी के नाम से मशहूर हो गई, ठीक है। यहाँ पर हो गया mehdi afadi के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट। इसके अलावा आप लोगों के बुक में ज़्यादा कुछ दिया भी नहीं है, इतना याद रखेंगे काफ़ी है। अब चलिए मैं आप लोग को ख़त जो लिखे हैं mehdi afadi अपने दोस्त मौलवी सैयद मकबूल अहमद समदानी को, ये ख़त में क्या क्या बताने की कोशिश की और क्या क्या लिखे हैं ये पढ़कर मैं बता दे रही हूँ। लिखे हैं प्यारे मकबूल, मकबूल यानी कि अपने दोस्त को बोल रहे हैं, प्यारे मकबूल, आपके खुश सवाद नुख्ता खेज़ और लतीफ़ इनायत नामा की अगर दाद देता हूँ तो इस लिहाज से कि आपने नक्काद के सहाफ़ी को सहारा है। I hope आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा इसको, तब मैं किस लिए हूँ, मैं आप लोगों को समझाऊंगी ना। देखिए यहाँ पर mehdi afadi जो है ना वो अपने दोस्त को बोल रहे हैं कि आपके खुश सवाद नुख्ता खेज़ और लतीफ़ इनायत नामा की अगर दाद देता हूँ तो इस लिहाज से कि आपने नक्काद के सहाफ़ी को सराहा है, यानी कि आपने जो कलाम लिखा है ना उसकी अगर मैं दाद देता हूँ तो सिर्फ इस वजह से क्योंकि नक्काद के सहाफ़ी सारा, यानी कि जितने भी तनकीद करने वाले हैं, यानी कि जितने भी आलोचक हैं जो सभ्यता संस्कृति पर नज़र रखने वाले हैं, उनको ध्यान में रखते हुए आपने वो कलाम लिखा है और इसीलिए मैं उसकी दाद देता हूँ। ठीक है, हम दोनों हाजी हुए जाते हैं, यानी कि हम भी हाजी हैं, आप भी, मतलब हम भी हज किए हैं, आप भी हज किए हैं, हम दोनों हाजी हुए जाते हैं। लेकिन सच ये है कि आपके दायरे नज़र में होना वह भी अदबी हैसियत से मेरी कावसू का अगर वह दरअसल लायक एतराफ़ हो, एक ऐसा कीमती सिला है जिससे दुनिया का बड़ा से बड़ा भी मुसन्निफ़ मुस्तगना नहीं हो सकता। यहाँ पर बोल रहे हैं कि आपके दायरे नज़र में मैं हूँ और आपने हमें बहुत ही, मतलब आप जो है ना, आपके दायरे नज़र में मैं हूँ और आप हमारी इतनी रिस्पेक्ट करते हैं, इतनी इज़्ज़त करते हैं कि मैं इसको लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। भाई याद अय्याम से आपने मेरे दिल पर चोट लगाई, अब वह पहला सा जोबन कहा, वह कसाव और रख रखाव कहा। यहाँ पर mehdi afadi दोस्त को कह रहे हैं, मकबूल मकबूल अहमद समदानी को कह रहे हैं कि भाई तुमने पुराने ज़माने की याद दिलाकर, बचपन की याद दिलाकर, गुज़रे हुए ज़माने की याद दिलाकर मेरे दिल पर चोट सी लगा दी है। अब वह पहला सा जोबन कहाँ, वह कसाव और रख रखाव कहाँ। ठीक है, और फिर यहाँ पर एक शेर लिखे लिखे हैं कि आग थे इब्तिदाई इश्क में, हो गए खाक इंतहा ये है। ठीक है ना, ये शेर लिखे हैं mehdi afadi. पिछली तस्वीर का, यानी इसका मतलब आप लोग समझ ही रहे होंगे, इब्तिदाई इश्क में यानी कि शुरुआती इश्क में हम आग थे और हो गए अब खाक इंतहा ये है। ठीक है, लास्ट में हम क्या हो गए, खाक हो गए। पिछली तस्वीर का एक खाका रह गया है जिसे मुश्किल से पहचानिएगा। यहाँ पर जो है ना mehdi afadi एक तस्वीर का खाका अपने दोस्त के पास भेजे हैं और बोल रहे हैं कि पिछली तस्वीर का एक खाका रह गया है, इसे आप ज़रा मुश्किल से पहचानिएगा। दूर से बैठे किस्सा सुना कीजिए। और यह बात है, बुढ़ापे में भी सितारों की कोई कमी नहीं, इससे खुश हुआ क्या कैसा फ़र्क मर्तबत, यह तो बनने वालों की गढ़ी हुई इस्तिलाह है। असील मुर्ग की एक टांग मुझे मेरे चाहने वाले वैसा ही पाएंगे जैसा पिछली सदी में था। ठीक है, यहाँ पर mehdi afadi बोल रहे हैं कि अभी मैं बूढ़ा हो गया हूँ और बुढ़ापे में भी मेरे चाहने वालों की कमी नहीं है, मेरे ध्यान रखने वाले, मेरे चाहने वाले हैं हमारे साथ। और जितने भी मतलब जितने भी मेरे चाहने वाले हैं वो मुझे वैसा ही पाएंगे जैसा मैं पहले था, यानी कि मेरे में कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ है, मेरे में कुछ भी बदलाव नहीं हुआ है, मेरे चाहने वाले वैसा ही पाएंगे जैसे मैं पहले था। आगे लिखे हैं कुछ खबर भी है, यानी कि कुछ खबर बता रहे हैं mehdi afadi अपने दोस्त को। बोल रहे हैं कि हुस्न व इश्क की फितना गिरी जिसने की थी वो साये की तरह साथ है और फतुवात का सिलसिला है कि कायम है। यानी कि बोल रहे हैं mehdi afadi ये खबर दे रहे हैं अपने दोस्त को कि जिससे मैंने मोहब्बत किए किया था वो उससे मेरी शादी हो गई है, अब वह मेरे साथ साया की तरह है, यानी कि साया की तरह वो मेरे साथ है। और आपको पूछनी है कि कौन बुज़ुर्ग है, अगर आप पूछोगे कि हमारे और हमारी वाइफ में कौन बुज़ुर्ग है, कौन बूढ़ा हो गया है, तो क्या बताऊं, बढ़ी हुई दाढ़ी के साथ पेशी के लायक नहीं रहा है। यानी कि मेरी दाढ़ी इतनी बड़ी हो गई है, मेरी दाढ़ी जो है ना इतनी बड़ी हो गई है कि मैं पेशी के लायक, मुंह दिखाने के लायक नहीं रहा।
अच्छा मेरे परिस्तान तक कब आइएगा, यानी कि mehdi afadi जो है ना अपने घर को परिस्तान कह रहे हैं। क्यों कह रहे हैं परिस्तान? परिस्तान कहते हैं परियों के रहने का जगह, ठीक है ना। और वो अपने घर को परिस्तान इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वो अपने वाइफ को परी मानते हैं और परी जो है ना उनके घर में रह रही है, इनकी परियों के रहने का जगह परिस्तान, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहे हैं कि अच्छा मेरे परिस्तान तक कब आइएगा, आपकी तौफीक तो देख ली लेकिन मुझे उन्नीस के बाद और बड़े दिन से पहले ज़रूर बुलाइएगा, ज़ाब्ता का सलाम तो हो जाए, बड़े साहब की ज़ियारत के बाद ज़रा आपको तफसील से देख लूँगा। देखिए बाहर से थोड़ी सी नॉइजिंग आ रही है, आप लोग ज़रा उसको इग्नोर कीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि अच्छा मेरे परिस्तान तक कब आइएगा, यानी कि अपने दोस्त को बोल रहे हैं कि आप हमारे घर पर भी आइए, आपकी तौफीक तो देख ली, अगर आपको मुझे बुलाना है तो आप 19 के बाद बुलाइएगा, बड़े दिन से पहले ज़रूर बुलाइएगा, ठीक है। इस तरह से बड़े, इस तरह होगा ये कि बड़े साहब की ज़ियारत के बाद ज़रा आपको तफसील से देख लूँगा और बैठकर ज़रा हम लोग तफसील से बातें भी कर लिया करेंगे, ठीक है। पुराने ज़माने की बात करेंगे हम लोग, पुरानी यादें ताज़ा हो जाएंगी, तो इसीलिए आप हमें बड़े दिन से पहले ज़रूर बुला दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया ये चैप्टर नंबर 15 कंप्लीट। अब आगे बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर जो 16 है यानी कि 16वां चैप्टर, ये एक इंटरव्यू है। किसका इंटरव्यू लिया गया है? तो बेदी से इंटरव्यू लिया है, यानी कि Rajendra singh bedi का इंटरव्यू लिया गया है। तो इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल दे दिया गया है bedi se interview, यानी कि बेदी से इंटरव्यू लिया गया। इंटरव्यू आप लोग जानते हैं किसे कहते हैं। इंटरव्यू डिफिनेशन में लिखना हो तो लिख सकते हैं कि किसी ख़ास मौजू पर दो शख्स के बीच की गई गुफ्तगू को ही इंटरव्यू कहते हैं। यानी कि कोई ख़ास मौजू टॉपिक होना चाहिए, कोई ख़ास टॉपिक पर दो शख्स, दो व्यक्तियों के बीच की गई गुफ्तगू यानी कि कन्वर्सेशन, बातचीत को ही क्या कहते हैं, इंटरव्यू कहते हैं। या फिर आप यूँ कह सकते हैं कि मुलाकात के दौरान की गई बातचीत को ही क्या कहते हैं, इंटरव्यू कहते हैं। जैसे भी हो, मतलब इंटरव्यू तो आप लोग जानते ही होंगे। तो इंटरव्यू लिया गया है बेदी से, और Rajendra singh bedi एक मशहूर अफसाना निगार थे और उनकी ये आखिरी इंटरव्यू थी। ये इंटरव्यू ली गई थी 6 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को, और इंटरव्यू लेने वाले कौन थे? तो दो लोग थे, इस्मत चुगताई और फैयाज़ रिफ़त। ये दोनों लो-, दोनों लोग जो है ना, ये बेदी से इंटरव्यू लेने के लिए गए थे। 6 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को राजेंद्र सिंह इंटरव्यू दिए थे और ये इनकी ज़िंदगी का आखिरी इंटरव्यू था और इस इंटरव्यू को Rajendra singh bedi ने रिकॉर्ड भी करवाया था, ठीक है ना। ये याद रखना ज़रूरी है, याद रखना है आप लोगों को। 6 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी को ये इंटरव्यू हुआ था। इंटरव्यू लेने वाले कौन हैं? तो इस्मत चुगताई और फैयाज़ रिफ़त, ये दोनों क्या है, इंटरव्यूअर हैं, यानी कि इंटरव्यू ले रहे हैं। और इंटरव्यू देने वाले, किससे इंटरव्यू लिया जा रहा है? तो Rajendra singh bedi से लिया जा रहा है। और राजेंद्र सिंह बेदी का ये आखिरी इंटरव्यू था जो कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में रिकॉर्ड करवाया था, ठीक है ना।
तो चलिए सबसे पहले Rajendra singh bedi के बारे में समझ लेते हैं कि मतलब राजेंद्र सिंह के बारे में जो भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है, अगर उससे कोई भी क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे तो आप लोग छोड़कर नहीं आइएगा। सबसे पहली बात तो ये याद रखना है आप लोगों को कि Rajendra singh bedi एक मशहूर अफसाना निगार थे, यानी कि कहानी लिखने वाले कहानीकार थे। अफसाना यानी कि कहानी लिखा करते थे। इनकी पैदाइश हुई थी एक सितंबर उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी को लाहौर में। इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछ देता है कि Rajendra singh bedi की पैदाइश कहाँ हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा लाहौर, धीरे से टिक कर देना है आप लोगों को। या तो पूछ देगा कि Rajendra singh bedi की पैदाइश कब हुई, ऑप्शन में दिया रहेगा उन्नीस सौ पंद्रह। ठीक है, इनका पहला अफसाना यानी कि पहला कहानी का नाम है महारानी का तोहफा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट पूछ सकता है। ठीक है ना, पहला अफसानवी मजमुआ यानी कि Rajendra singh bedi का पहला कहानी का किताब का नाम है दाना व दाम, ये भी इम्पोर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। उसके बाद से ड्रामा का मजमुआ यानी कि Rajendra singh bedi का लिखा हुआ ड्रामा का जो मजमुआ है, ड्रामा का किताब, उसका नाम है सात खेल, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको भी याद रखना है, क्वेश्चन पूछ सकता है कहीं से भी। और इनका एक नावल भी है, मतलब Rajendra singh bedi ने एक नावल भी लिखा था जिसका नाम है एक चादर मैली से, एक चादर मैली सी। ठीक है, इन्होंने फिल्में भी लिखी है। Rajendra singh bedi देखिए अफसाना निगार भी है, इन्होंने ड्रामा भी लिखा है, नावल भी लिखा है, फिल्में भी लिखे हैं इन्होंने। तो फिल्मों में कौन कौन सी फिल्में, फिल्मों का नाम दिया गया है दस्तक, गरम कोट, देवदास, Mirza galib और मधुमती वगैरह वगैरह, ये सब फिल्में हैं Rajendra singh bedi का। ठीक है, और उसके बाद से इन्होंने ऑल इंडिया रेडियो में मुलाजमत भी किया था, जॉब किए थे ऑल इंडिया रेडियो में और स्टेशन डायरेक्टर रहे थे उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। ठीक है, और इनका इंतकाल हो गया था ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को। अब चलिए हम लोग इस चैप्टर को समझते हैं। जो उस दिन इंटरव्यू लिए थे छः जुलाई उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी को इस्मत चुगताई और फैयाज़ रिफ़त ये दोनों जन मिलकर बेदी से इंटरव्यू लिए थे। तो किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए और बेदी ने किस तरह से जवाब दिया, ये हर एक चीज़ आप लोगों के बुक में लिखा गया है। चलिए मैं आप लोगों को पढ़कर और हर एक डिटेल्स बताती हूँ। ठीक है ना, चलिए यहाँ पर थोड़ा इस्मत चुगताई के बारे में जान लीजिए। इस्मत चुगताई भी जो है ना उर्दू अदब की मशहूर मुमताज़ अफसाना निगार और नाविल निगार हैं, यानी कि इस्मत चुगताई मैं लिख भी दे रही हूँ, ये अफसाना निगार और नाविल निगार हैं, अफसाना निगार और नाविल निगार मशहूर। इस्मत चुगताई ये भी एक मशहूर अफसाना निगार और नाविल निगार है, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ सकता है कहीं से भी। उसके बाद से आगे देखिए फैयाज़ रिफ़त के बारे में जान लीजिए। फैयाज़ रिफ़त जो है ना, इनका ताल्लुक ऑल इंडिया रेडियो से था और जो है Rajendra singh bedi ये भी ऑल इंडिया रेडियो में नौकरी किए थे और फैयाज़ रिफ़त भी जो है ना, ये भी ऑल इंडिया रेडियो में तवील मुद्दत तक यानी कि बहुत ही लंबे समय तक नौकरी किए थे। कौन? Faiyaz Rifat. All India Radio लिख भी दे रही हूँ मैं, ऑल इंडिया रेडियो यहाँ पर लिखा है ना, यानी कि ऑल इंडिया रेडियो में फैयाज़ रिफ़त भी काम किए थे और उसके बाद से ये स्टेशन डायरेक्टर भी रहे थे फैयाज़ रिफ़त, स्टेशन डायरेक्टर के ओहदे पर ये सरफराज रहे। तो ये आप लोगों को इस्मत चुग़ताई और फैयाज़ रिफ़त के बारे में बताया गया था थोड़ा बहुत। जो लोग इंटरव्यू लेने के लिए आए हैं उनके बारे में भी तो जानना ज़रूरी है कि ये कौन कौन है। तो इस्मत चुग़ताई एक मशहूर अफसाना निगार और नावल निगार है। फैयाज़ रिफ़त जो है ना ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन में मुलाजमत यानी कि नौकरी किए थे बहुत ही लंबे समय तक और यहाँ तक कि ये स्टेशन डायरेक्टर भी रहे थे। और Rajendra singh bedi भी तो स्टेशन डायरेक्टर बने थे उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में। तो देखिए इंटरव्यू स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहले फैयाज़ रिफ़त पूछ रहे हैं कि बेदी साहब, हम लोग ऑल इंडिया रेडियो से हाजिर हुए हैं और आपका ताल्लुक भी ऑल इंडिया रेडियो से रहा है। बिल्कुल सही बात है, Rajendra Singh Bedi All India Radio में मुलाजमत किए थे, ठीक है। लेकिन इससे अलग आपका एक मर्तबा है, बड़ा कदर, बड़ा कद है और उर्दू अफसाने में आपका बहुत बड़ा नाम है। यहाँ पर बोल रहे हैं कि आप जो है ना स्टेशन डायरेक्टर भी रहे हैं उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में और ऑल इंडिया रेडियो से आप ताल्लुक़ भी रखते हैं, लेकिन इससे अलग आपका एक अलग मर्तबा है, एक बड़ा कद है और उर्दू अफसाने में आपका बहुत बड़ा नाम है, आप बहुत बड़े अफसाना निगार हैं। एक ज़माने से जी चाहता था, क्या जी चाहता था कि आपसे बैठकर बातें करें, कुछ पूछें आपसे अफसाने के बारे में, कहानी के बारे में, ज़िंदगी के बारे में। इस्मत आपा आपसे ज़्यादा आसानी से बात कर पाएंगी। तो यहाँ पर फैयाज़ रिफ़त बोल रहे हैं कि एक ज़माने से जी चाह रहा था कि हम आपसे बैठकर बातें करें, कुछ पूछें आपसे अफसाने के बारे में, कहानी के बारे में, इस्मत आपा आपसे ज़्यादा आसानी से बात करेंगी, ठीक है ना। तो अब इस्मत चुग़ताई जो है ना वो पूछेंगी, ये बोल रहे हैं फैयाज़ रिफ़त। तो बेदी बोलते हैं ठीक है इस्मत आपा आप शुरू करेंगी और मैं जवाब दूंगा। तो इस्मत चुग़ताई जो है ना वो बोलती हैं कि एक दफ़ा एक साहब मेरे पास आए और कहने लगे कि Rajendra singh bedi की ज़ुबान के बारे में आपका क्या ख़्याल है। मैंने कहा बहुत कम और छोटे छोटे जुमलों में बहुत कुछ कहते हैं, ठीक है। यानी कि इस्मत चुग़ताई कहती हैं बेदी से कि एक दफ़ा, एक बार की बात है कि एक साहब हमारे पास आए थे और उन्होंने कहा कि Rajendra singh bedi की ज़ुबान के बारे में, उनकी भाषा के बारे में क्या ख़्याल है, मतलब वो जो कहानी लिखते हैं उनका ज़ुबान भाषा कैसा होता है। मैंने कहा बहुत कम और छोटे छोटे जुमले होते हैं, यानी कि बहुत कम लफ्ज़ों का यूज़ करते हैं और बहुत कुछ बोल जाते हैं, ठीक है ना। ये सुनकर बेदी साहब बोले, Rajendra singh bedi, कि यह आपकी नवाजिश है, शुरू में खामी थी, इसे मैंने आहिस्ता आहिस्ता ठीक किया है, ठीक है ना। इस्मत चुग़ताई कहती हैं कि मैं समझती हूँ कि वह कोई खामी नहीं है। बेदी कहते हैं इन दिनों मेरी उर्दू काफ़ी अच्छी है और मैं समझता हूँ कि इसमें कोई खामी नहीं निकाल सकता।
बेदी साहब क्या कहते हैं, बोलते हैं कि इन दिनों मेरी उर्दू अच्छी हो गई है और मैं समझता हूँ कि मेरी उर्दू में कोई खामी यानी कि गल, कोई गलती नहीं निकाल सकता है। अब फ़ैयाज़ रिफ़त साहब पूछते हैं कि अच्छा बेदी साहब, मैं समझता हूँ लाहौर में जब आप पोस्ट ऑफिस में काम करते थे उस ज़माने में ही आपने पहला अफसाना लिखा, तो अफसाना लिखने की तहरीक आपको कैसे मिली और वो अफसाना कौन सा था और वो कहाँ शाये हुआ था। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछते हैं फैयाज़ रिफ़त। क्या पूछते हैं कि अच्छा बेदी साहब, आप जो लाहौर में जब आप पोस्ट ऑफिस में काम करते थे और उस ज़माने में आपने पहला अफसाना लिखा था, पहली कहानी लिखी थी, तो वो अफसाना लिखने का जो मोटिवेशन है आपको कहाँ से मिला और अफसाना कौन सा था, उस अफसाना का नाम क्या है और वो कहाँ शाये हुआ। तो बेदी साहब कहते हैं देखिए वो अफसाना का नाम था महारानी का तोहफ़ा। तो मैं लिख भी दी हूँ, पहला अफसाना का नाम क्या है, महारानी का तोहफ़ा। ठीक है ना। वह वह ज़ाय हो गया और वह मैंने टैगोर के रंग में लिखा था और उसे साल का बेहतरीन अफसाना करार दिया गया था। देखिए उस अफसाना का नाम था महारानी का तोहफ़ा और वो गुम हो गया, खो गया। उसे मैंने टैगोर के रंग में लिखा था और वो उस साल का सबसे बेहतरीन अफसाना था। ठीक है ना। ये कौन बोलते हैं, बेदी साहब बताते हैं। तो अब देखिए ये सुनकर फैयाज़ रिफ़त बोलते हैं मैं समझता हूँ कि बेदी साहब, अफसाने में जो ज़ुबान होती है वह आराइशी ज़ुबान नहीं होनी चाहिए, वह तो उस कैरेक्टर की ज़ुबान होनी चाहिए जो वह बोल रहा है। ये तो अदीब की तख्लीकियत होती है, बड़ा अदीब तो अपनी ज़ुबान खुद लेकर पैदा करता है, उस सूरत में अदीब पर एतराज़ बिल्कुल बे बेजा है। तो यहाँ पर बेदी साहब बोलते हैं कि किसी के अफसाने पर राय देनी हो तो आजकल कहा जाता है अफसाना बहुत अच्छा है, बहुत ग्रेट है, मगर ज़ुबान या ज़ुबान सुनते सुनते तो मैं आजिज़ आ गया हूँ, फिर भी फिर मैं तो वही अल्फाज इस्तेमाल करता हूँ जो मेरे जहन में आता है। यानी कि यहाँ पर फैयाज़ रिफ़त साहब का पूछना क्या था, ये इनका कहना ये था कि जो ज़ुबान अफसाने में जो ज़ुबान होती है ना वो आराइशी ज़ुबान नहीं होनी चाहिए, वह तो उस कैरेक्टर की ज़ुबान होनी चाहिए जो वो बोल रहा है। यानी कि इनका कहना ये था कि अफसाने में जो कैरेक्टर होते हैं ना उनकी जो भाषा होती है वो उन्हीं की ज़ुबान होनी चाहिए। तो यहाँ पर बेदी साहब इसका जवाब देते हुए कहते हैं कि अभी के ज़माने में जितने भी अफसाने लिखे जा रहे हैं, ठीक है, अगर अपनी राय देनी हो तो आजकल कहा जाता है कि अफसाना बहुत अच्छा है, दी ग्रेट है, लेकिन ज़ुबान सुनते सुनते मैं आजिज़ हो गया हूँ और जो मेरे जहन में अल्फाज आते हैं ना वही अल्फाज का मैं इस्तेमाल कर देता हूँ। ठीक है ना। अब फैयाज़ साहब फिर पूछते हैं, फैयाज़ रिफ़त पूछते हैं बेदी साहब से, अच्छा बेदी साहब, आपके अफसानों में जो मैंने महसूस किया है कि पिछले चंद बरसों में आपके अफसानों में हिंदू मैथोलॉजी नुमाया है, आपके यहाँ जो यह आपके यहाँ जो एक नई चीज़ पैदा हुई है इसकी क्या वजह है। यहाँ पर फैयाज़ रिफ़त का पूछना क्या है, पूछ रहे हैं फैयाज़ रिफ़त फैयाज़ रिफ़त साहब बेदी साहब से कि मैंने महसूस किया है कि पिछले चंद बरसों से, पिछले कुछ सालों से आपके अफसाने में हिंदू मिथोलॉजी नुमाया है। आपके यहाँ जो यह एक नई चीज़ पैदा हुई है, इसकी वजह क्या है? मतलब आपने अपने अफसाने में हिंदी में हिंदू मैथोलॉजी क्यों अपना लिया है? ठीक है, तो अब बेदी साहब जवाब देते हैं, वजह यह है कि हमारे यहाँ बेशतर लोग मुसलमान किरदार ही लाते हैं। मैंने सोचा पूरे हिंदुस्तान में इतने हिंदू हैं, उनका नाम अगर लिया जाए तो कोई हर्ज नहीं। इसके अलावा मेरे अफसानों के किरदार मुसलमान भी है, जैसे तातिल। ठीक है, यहाँ पर बोल रहे हैं बेदी साहब जवाब देते हुए कह रहे हैं कि वजह यह है कि हमारे यहाँ बेशतर लोग मुसलमान किरदार ही लेते हैं, जितने भी अफसाने लिखे जाते हैं उसमें मुसलमान कैरेक्टर ही होता है। तो मैंने सोचा पूरे हिंदुस्तान में इतने हिंदू हैं, उनका नाम अगर लिया जाए तो कोई हर्ज नहीं है, इसी वजह से मैंने अपने अफसाने में हिंदी हिंदू मैथोलॉजी को अपनाया है। ठीक है, अब देखिए इस्मत चुगताई क्वेश्चन पूछती हैं कि अच्छा एक कहानी तुमने बड़ी खूबसूरत लिखी थी, एक लड़की कहीं पर जाती है तो एक बूढ़ा आदमी मोड़ में उसके पीछे पीछे जाता है, वो बहुत खूबसूरत कहानी थी। हाँ, वह बूढ़ा देखता रहता है कि वह लड़की बहुत गुस्से में होती है कि यह बूढ़ा कौन मेरे पीछे पड़ गया। यह बाद में मालूम होता है कि वह बूढ़ा उसके लिए पैगाम लाता है अपने बेटे का। ठीक है ना। और फिर बेदी साहब बोलते हैं, जिस ये सारा चीज़ जो है ना इस्मत चुगताई बेदी से पूछती हैं, तो बेदी साहब बोलते हैं कि बेटे का पैगाम लाता है लेकिन वह लड़की समझती नहीं है और उसकी हर बात का जवाब जली कुटी हुई देती है। फिर एक राष्ट्र एक रिश्ता आता है और वहाँ शादी हो जाती है। ससुराल में उससे कोई कहता है बेटा तुम बहुत खूबसूरत थी, तंदुरुस्त थी ना, जीती रहो। फिर वह मुंह उठा कर देखती है, वह तो वही बुढ़ा रहता है। ठीक है ना, ये बेदी साहब पूरी कहानी को ख़त्म कर देते हैं, पूरी कहानी बता देते हैं। तो फैयाज़ रिफ़त अब क्वेश्चन पूछते हैं बेदी साहब से कि बेदी साहब आप फ़िल्मों के साथ वाबस्ता रहे हैं और इसमें आपका अपना तजर्बा भी काफ़ी है। दस्तक, गरम कोट, देवदास, Mirza galib और मधुमती वगैरह बड़ी खूबसूरत फ़िल्में बनाई हैं। तो बेदी साहब कहते हैं हाँ मैंने ये सारी फ़िल्में बनाई हैं लेकिन सब बेजा हैं। फ़िल्मी दुनिया अदबी दुनिया नहीं होती, तजारती दुनिया होती है और मुझे इस दुनिया का काफ़ी तल्ख तजर्बा है और अब मज़ीद इस तजारती दुनिया का तजर्बा नहीं चाहता मैं। मतलब बोल रहे हैं कि सब बेजा हैं, मैंने जितनी भी फ़िल्में बनाई हैं सब बेजा हैं, क्योंकि फ़िल्मी दुनिया जो होती है ना वो अदबी दुनिया नहीं होती, तजारती दुनिया होती है और मैं जो है ना अब मज़ीद इस तजारती दुनिया का तजर्बा नहीं चाहता। ठीक, आगे अब पूछती हैं इस्मत चुगताई कि हम लोग बम्बई में रहते हैं ना, बम्बई में लोग फ़िल्मों में ज़्यादा दिलचस्पी लेते हैं। तो बेदी साहब कहते हैं आपका कहना दुरुस्त है, बम्बई का बाज़ार ही फ़िल्मी है, लोगों की अक्सरियत का मिजाज भी फ़िल्मी है, मेरी कहानियों पर फ़िल्में बनी हैं लेकिन मैं फ़िल्म बीनी का शौकीन नहीं। अब तो ना महबूब जैसे डायरेक्टर हैं और ना याकूब जैसा कैरेक्टर। पहले कहानी पर फ़िल्म बनती थी, अब तो कैरेक्टर और अदाकारों के मुताबिक कहानी लिखने वाले बम्बई के बाज़ारों में भी मिलने लगे हैं। ये बात बोलते हैं बेदी साहब। अब फैयाज़ रिफ़त कहते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं कि बेदी साहब आपके ड्रामों का भी एक मजमुआ मौजूद है, सात खेल। ड्रामे का मजमुआ यानी कि ड्रामा का किताब है सात खेल। इधर हमारे यहाँ इधर क्वेश्चन क्या है, इधर हमारे यहाँ, एक मिनट रुक जाए, इधर हमारे यहाँ उर्दू में ड्रामा ही नहीं है, आखिर क्या वजह है कि हमारे यहाँ ड्रामा सिन्फ़ की हैसियत से भी ज़्यादा मजबूत और उस्तवार नहीं है। बेदी साहब जवाब देते हैं कि ड्रामे की जिस किस्म की लेंथ होनी चाहिए ना उतनी नहीं है, हम लोग ने बग़ैर तजर्बा हासिल किए ड्रामा लिखे हैं। तो यहाँ पर इस्मत चुगताई पूछती है यानी वो ड्रामा स्टेज नहीं किए जा सकते हैं? तो बेदी साहब कहते हैं जी हाँ, ड्रामा बहुत उम्दा है लेकिन स्टेज नहीं किए जा सकते हैं। क्यों स्टेज मतलब क्यों स्टेज पर नहीं दिखाए जा सकते? क्योंकि ड्रामा का लेंथ की जो है ना लेंथ उस पर ध्यान नहीं देते हैं ड्रामा निगार। मतलब हमारे यहाँ ड्रामा लिखे जाते हैं और बहुत ही उम्दा ड्रामा लिखे जाते हैं, लेकिन ड्रामा की लंबाई का लोग ध्यान नहीं रखते, या तो बहुत ही ज़्यादा लंबा ड्रामा लिख देते हैं, नहीं तो बहुत ज़्यादा शॉर्ट। ठीक है, तो वही बात बोल रहे हैं, इसी वजह से ड्रामा जो है ना वो स्टेज नहीं किए जा सकते हैं। अब जो है इस्मत चुगताई कहती हैं कि हमारे यहाँ जिलानी बानो का नाविल ईवान गज़ल बहुत अच्छा है। तो बेदी साहब कहते हैं पाकिस्तानी मुसन्निफ़ों ने नाविल की तरफ ज़्यादा तवज्जो दी है और मैंने भी एक छोटा सा नाविल लिखा है, एक चादर मैली सी, बस वह लिख के बैठ गया। फैयाज़ रिफ़त साहब अब पूछते हैं कि बेदी साहब हमें आपकी अलालत का एहसास है, लेकिन अगर आप लाहौर की कुछ यादें दोहरा दें तो हमारे सामने आपकी पूरी ज़िंदगी आ जाएगी। यहाँ पर फैयाज़ रिफ़त साहब बेदी साहब से अपनी ज़िंदगी के बारे में बताने के लिए बोल रहे हैं। तो बेदी साहब देखिए बताना स्टार्ट किए हैं कि भाई सबसे पहले तो उपेंद्र नाथ जो है मेरे दोस्त थे, उनकी बीवी का इंतकाल हो गया तो वह ज़्यादातर मेरे घर में ही पड़े रहते थे। कृष्णचंद्र की बाबत में मैं उनकी कहानियाँ पढ़ी तो बहुत मुतासिर हुआ और नतीजा यह हुआ कि रास्ते से कोई आदमी गुजरता तो मैं उससे पूछता था कि आप कृष्णचंद्र हैं। पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी गया तो पता चला कि वहाँ एक कैरियर रिसाला शाये होता है और उसके एडिटर कृष्णचंद्र हैं। मैं वहाँ गया और मैंने कहा आप कृष्णचंद्र हैं? वह कहने लगे तुम Rajendra singh bedi हो, और फिर हम दोनों गले मिल गए। आई होप आप लोगों को यहाँ पर कुछ कुछ समझ में आया होगा और कुछ कुछ नहीं समझ में आया होगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता देती हूँ, बेदी साहब यहाँ पर बोल रहे हैं ना कि हमारे एक दोस्त थे उपेंद्र नाथ, ठीक है, उनकी बीवी का इंतकाल हो गया था तो इसी वजह से ज़्यादातर वो हमारे घर में ही आकर रह-, रहते थे और उन्होंने एक कृष्ण, कृष्णचंद्र की किताब लाकर रखी हुई थी। जब मैंने पढ़ा तो मुझे काफ़ी मतलब मैं मुतासिर हुआ, बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुआ और नि-, नतीजा ये हुआ कि रास्ते से कोई भी आदमी गुजरता था तो मैं पूछता था कि क्या आप कृष्णचंद्र हैं? मतलब Rajendra singh bedi काफ़ी मोटिवेट हो गए थे कृष्णचंद्र से और कोई भी रास्ते में जाता था तो पूछते थे कि क्या आप कृष्णचंद्र हैं, क्या आप कृष्णचंद्र हैं? तो एक दिन हुआ ये कि पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी गए Rajendra singh bedi, तो उनको पता चला कि एक कैरियर रिसाला शाये होता है और उसके एडिटर जो है ना कृष्णचंद्र हैं। और जब Rajendra singh bedi वहाँ पर गए तो जब Rajendra singh bedi कृष्णचंद्र से पूछे कि क्या आप कृष्णचंद्र हैं, तो कृष्णचंद्र भी Rajendra singh bedi को जानते थे और कृष्णचंद्र भी बोले कि क्या आप Rajendra singh bedi हैं? और फिर क्या हुआ, दोनों एक दूसरे को पहचान गए और गले मिल गए। ठीक है, और यहाँ पर लास्ट में फैयाज़ रिफ़त बोलते हैं अच्छा बेदी साहब आपकी साद आपकी सादत हासिल हुई, आज की गुफ्तगू यहीं पर ख़त्म आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और यहाँ पर ये इंटरव्यू का दी एंड हो जाता है, ख़त्म इंटरव्यू। और इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 16 भी कंप्लीट हो गया। इसी के साथ 13 से लेकर 16 चैप्टर यानी कि टोटल 4 चैप्टर को आज के इस मात्र एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट कर लिए। आई होप आप लोगों को हर एक चैप्टर एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं और इसी बात पर वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। अभी तक लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक करें और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितने भी आप लोगों के छोटे बड़े भाई बहन हैं, जितने भी रिश्तेदार हैं, चारों तरफ शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। आप लोग शेयर ज़रूर करें। ये आप लोगों का शेयर लाइक जो होता है ना, ये आप लोगों का प्यार सपोर्ट हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है, इसी से हमें मोटिवेशन मिलता है निरंतर क्लास लेते रहने की। तो जितना ज़्यादा हो सके शेयर करें और लाइक तो एक ही बार करें क्योंकि लाइक एक ही बार होता है, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। यहाँ तक आई होप आप लोग स्क्रीनशॉट लिए नहीं लिए होंगे, तो चलिए लेने का समय दे देती हूँ मैं, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। तो फाइनली यहाँ पर हो जाता है वीडियो का दी एंड। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर, और फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।